दोस्तों, programming में अक्सर हमें arithmetic calculation तो करना ही पुरता है और इसके लिए javascript में हम लोग use करते है arithmetic operators नमस्कार दोस्तों, आफे देश कोडिंग हाप पर आज का हमारा topic है जavascript fundamentals और javascript fundamentals में हम लोग आज सीखने वाले हैं कैसे arithmetic operators को use करते हैं तो चलिए एक demonstration देखते हैं arithmetic operators का, एक variable n1 लिया जिसका value 9 set किया और एक variable n2 लिया जिसका value 2 set किया अगर r1, symbolic के लिए हम लोग इसको result 1 बोल रहे हैं इसमें हम लोग n1 plus n2 store करें तो r1 में 11 store होगा r2 में हम लोग n1 minus n2 करते हैं तो इसमें 7 जाएगा r3 equals to n1 into n2 और यह 9 into 2 18 होगा r4 equals to n1 by n2 और यह होगा 4.5 और r5 n1 modulus n2 जो की remainder देता है तो यह हमें देगा 1 तो चलिए एक program करते हैं और देखते हैं कैसे हम लोग arithmetic operators को javascript में यूज़ करेंगे तो हमारा editor start कर लेते हैं, sublain text और इसके बार हम लोग इस file को save कर लेंगे चलिए हम लोग file menu में जाते हैं save में क्लिक करते हैं या save as में हमारा folder हो का desktop पे javascript उसको open कर लेते हैं, उसके अंदे टालेंगे हम लोग file और file का नाम हम लोग देंगे prg1.html HTML code generate कर लेते हैं, title हम लोग लिखेंगे program to add to numbers simply हम लोग दो नमबर को add करके देखेंगे इस में arithmetic operator plus use होगा script generate कर लेते हैं, अभी हम लोग a variable ले रहे हैं where n1 equals to from within double quotes हम लोग लिखेंगे enter the first number ऐसी हम लोग दूसरे number ले लेंगे where n2 equals to from enter the second number जोस्तों आप लोग जानते हैं, prompt से हम लोग user से data ले सकते हैं prompt एक dialogue box की साब से आता है और उसमें हम लोग user से data ले सकते हैं तो दो data ले ले लिए हम लोगो ने, दो numbers n1 और n2 में अभी हम लोग और एक variable declare करेंगे इसमें हम लोग इन दोनों को add करके store करेंगे तो चलिए हम लोग लिखते है, third variable हमारा where sum equals to n1 plus n2 तो हमारे sum में n1, n2 का total store हो गया और alert में हम लोग लिखेंगे within double core sum equals to फिर plus sign लेके हम लोग तो variable sum है, उसका value हम लोग display करते हैं तो यहां हम लोग sum equals to को जैसे लिखा वैसे रिस्क लिखा वह स्ट्रिंग है उसको capital में लिखा तक ही आप differentiate कर पाए और sum variable small letter में लिखा है चलिए और run कर लेते हैं प्रोग्राम को save करने के बाद तो save किया मैंने और run करते हैं ब्राजर में launch करने के बाद हम लोग पहला value 45 और दूसरे value 87 देते हैं और okay क्लिक करने चे हो हमें दिख रहा है 4587 तो actually यह add नहीं हो रहा है यह के पीछे यह क्या रहा है उसका कारण क्या है थोरे दिर में हम लोग जानेंगे तो normally javascript में जब हम लोग user से data लेते हैं यह होता है string और दो string को add करने से plus sign से वह होता है concatenate मतलब एक के साद दूसरे जोड़ जाता है इसलिए 45 plus 87 रिजल नहीं दिखा के दिखा रहा है 4587 क्योंकि वह concatenate हो रहा है तो इससे जो हम लोग चुट करा पाएंगे ठीक है यह इसका solution का वह है percent method यह percent function percent function से हम लोग क्या कर सकते है user से हम लोग input ले रहे number का but वह as a text यह string हमारे पास आ रहा है वो हम लोग integer में convert कर सकता है क्योंकि उसका नाम यह है parse int तो यह integer में convert करेगा तो string हमें मिल रहे है user से prompt के थो से उससे हम लोग integer में convert करेंगे अगर हम लोग integer में convert कर पाए इसको percent से तो हम लोग add कर पाएंगे और addition का सही result भी आएगा